आज मैं आपके लिए कतर प्रोडक्शन्स के ड्रामा उमर सीरीज की किस्त नंबर 20 का उर्दू तर्जुमे के साथ ओवर्वियू लेकर आई हूँ ड्रामे की तरफ भरने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि मेरा चैनल सबस्क्राइब करें मेरी वीडियोज लाइक करें और जादा से जादा अपने फैमली फ्रेंड्स के साथ शेयर करें शुक्रिया अबुकदादा रजियला ताला नहों कहते हैं अल्रबाब ने उन लोगों से अमन का मौहिदा किया हुआ है खालिद रजियला ताला नहों फर्माते हैं क्योंके वो जरूरी था उन्हें खुद की और अपने खांदानों की हिफाज़त करनी थी हता के खुदा इन्हें निकलने का कोई रास्ता दिखाता खुदा की कसम अगर मैंने मालिक को पकड़ लिया मैं उसे सक्त सजा दूंगा क्योंके उसने अल्रबाब के मुसल्मानों का बेजा कतल किया है मैं उस पर एक सिपाही के असूल कतन लागू ना करूँगा लेकिन एक कातिल के असूल जरूर लागू करूँगा एक कातिल को जंग में अमन में दोनों में सिर्फ मौत की सजा मिलनी चाहिए अबुकदादा र. अन्हों कहते हैं कि हमें उनकी तरफ नहीं भड़ना चाहिए हता कि हमें खलीफा का हुकम ना मिल जाए ये सुनकर सलीम र. अन्हों कहते हैं कि अबुबकर र. अन्हों इस बारे में सच कह रहे थे वो एक दूसरे से लड़ रहे हैं अब हम देखते हैं कि सजा और माली के लोग मुस्लिमा के लोगों के खिलाफ क्या करते हैं क्यूंकि अब वो उनकी तरफ भड़ रहे हैं इस मनजर में सजा अपनी फौज के साथ कूच कर रही होती है और अपने लोगों को कहती है कि यमामा की तरफ चाओ पेज आंधी की तरह ये फैसला कुन मोहिम है इस मनजर में मुस्लिमा अपने लोगों से कहता है कि नहीं हम उनसे नहीं लड़ सकते वो मेरी तरफ अमन का पेगाम लेकर आए हैं इसलिए उसने हमें अकेला छोड़ दिया मैं तुम्हें हुकम देता हूँ कि इसे वो दे दो जो उसे चाहिए ताके वो हमें तनहा छोड़ दे और जंग का इरादा बदल दे इस तरह वो जिजीरे की तरफ वापिस चली जाएगी इतने में सजा यमामा पहुंच जाती है और कहती है कि तुम्हें क्या लगा कि तुम्हारा खलीफा तुम्हें महफूज रखेगा बाहर आओ और लड़ो या फिर मुझे वो दे दो जो मैं चाहती हूँ मुस्लिमा कहता है अगर तुम्हारी खाहिश है कि मैं तुमसे लड़ू और जो मैं कर सकता हूँ लेकिन मैं तुमसे क्यों लड़ू जबकि मैं दूसरों से बेतर लड़ सकता हूँ क्या हम कुछ असूलों पर मुत्विक हो सकते हैं जो तुम्हें और हमें दोनों को मुत्माइन कर सके सजा कहती है तुम क्या देना चाहते हो मुस्लिमा कहता है ये मामला एक साथ बैट कर ही हल हो सकता है सजा कहती है तो फिर नीचे आओ मुसलिमा कहता है नहीं तुम और मैं अकेले बात करेंगे मैं तुम्हे तुम्हारी और तुम मुझे मेरी हिपाज़त का एहद दो फिर हम एक खैमा लगाएंगे जो ना तुम्हारी फौज के करीब होगा और ना ही मेरी फौज के इसके बाद खैमा लग जाता है और वो इसमें बैठकर मामलात हल कर रहे होते हैं माले खैमे के बाहर देख रहा होता है इतने में लेला आकर उसे कहती है क्या तुम्हें ये बात परिशान कर रही है कि वो दोनों एक साथ अकेले हैं माले कहता है इद खैलात को रोको और ये किया तफहीम हो जो तुमें मुतमें कर पाए या नहीं तुम कोशिश और जमेदारियों में इसके हिस्सेदार हो फता में नहीं तुम जल्द ही देखोगे कि मैं सही थी वो सिर्फ लेगी हर गिसम का फाइदा अपने लिए और अपने लोगों के लिए और जब वो तगलब के अलाकों में वापस जाएगी वो तुमें तर्प कर देगी मालिक कहता है खलीफा और खुदा की तलवार तुम मेरे खिलाफ क्यों कर रही हो लेला जबके मैं तुम्हारा शोहर हूं लेला कहती है तुम अब ज़्यादा देर तक मेरे शोहर नहीं रहोगे और मैं तुम्हारे लिए सिर्फ वुलाम हूँ और ये कहकर वो वहाँ से चली जाती है इस मनजर में सजा मुस्लिमा के पास आती है और कहती है बताओ तुम्हारे पास मुझे देने को क्या है मुस्लिमा कहता है मैं तुम्हें बताऊंगा क्या मेरे पास है जब मैं जान जाऊंगा कि तुम क्या कहना चा रही हो सजा कहती है चलो वही से शुरू करते हैं जो तुमने इल्जाम लगाया तुम मुझे कुछ वही के बारे में बताओ मुस्लिमा कहता है क्या तुम्हारे खुदा ने एक हामला औरत के साथ क्या किया उसने एक रूख को चुना इंदराज और बरकरारियत के साथ सजा हसने लगती है और कहती है सजा इसे नहीं ले सकती सजा ले लेती लेकिन वो कभी न लेगी मुस्लिमा कहता है ले लो फिर वो तुम्हे एक साल तक यमामा की पैदावार देगी तुम इसका आधा अभी ले लो और तुम कुछ लोगों को छोड़ दो ताके वो बाकी का आधा ले जाएं तुम अपनी जगा पर वापिस चली जाओ अरब से क्यों लड़ती हो आया क्या मै मुस्लिमा कहता है तुम उससे शादी कर लो मेरे साथ तीन दिन तक रहो और फिर हम एक दूसरे के साथ होंगे हमारा मौहिदा बेटर तरीके से मोहर बंद हो जाएगा फिर हम अपने पे रास्तों पर चले जाएंगे हम इस तरह राजी होंगे और अलग होते हुए भी राज सजा मौहिदा करके अपने खैमों की तरफ वापिस आ जाती है और अपने लोगों को कहती है कि मैंने मुस्लिमा से मौहिदा कर लिया है वो हमें एक साल तक यमामा की पैदावार देगा खैमों को उतार दो घुरों को वापिस जानी की तियारी करो हमने नजजद में अपना क तिम्हारे साथ, अगर तुम्सलिमाँ से कुछ चाहते हो, तो तुम उसे कह सकते हो, ये कहकर सजाद चली जाती है, मालिक से उसका एक आगमी द्रियाफ्त करता है, जे अब हम क्या करें, मालिक कहता है, हम चोटे-चोटे हिस्सों में तक्सीम हो जाएंगे, इस तरहां, चाहए खालिद रजी अल्हा अन्हों हमें एक जगा तलाश नहीं कर पाएगा। तो शायद ये मौका खो दूँ ये वो मौका है जिसे हम खो नहीं सकते। मैं तुमेंसे किसी को मजबूर नहीं कर रहा। ये तुम्हारी मर्जी है कि तुम मेरे साथ कूछ करो या पीछे रह जाओ। ये कहकर खालिद रजी अल्हा अन्हों चले जाते हैं और बाकी सब भी उनके पीछे हो लेते हैं। अब्दुल्ला रजी अल्हा अन्हों आजान देते हैं। हवाएं बहुत तेज चल रही होती हैं और वो सुनने की कोशिश करते हैं कि दूसरी तरफ से भी आजान की आवाज सुनाई दे। عبداللہ رضی اللہ عنہ اپنے ساتھیوں کو کہتے ہیں کہ ہوا بہت تیز چل رہی ہے آواز نہیں آ رہی چلو ہم آگے بڑھتے ہیں اگر وہ ہم سے لڑے تو ہم بھی ان سے لڑیں گے اور پھر سب آگے بڑھتے ہیں مالک اور مالک کے آدمی اپنے ہتھیار گرا دیتے ہیں تو ان سب کو قیدی بنا لیا جاتا ہے اس منظر میں عبداللہ رضی اللہ عنہ خالد رضی اللہ عنہ کو کہتے ہیں کہ میں نے ذاتی طور پر آزان کی آواز نہیں سنی میں نے کچھ آوازیں سنی تھی پر وہ مجھے آزان کی آواز نہیں لگی ابو قطادہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے لگتا ہے کہ میں نے آزان کی آواز سنی ہے خالد رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں تمہیں واقعی ہی لگتا ہے صحابی ابو قطادہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں دعویٰ نہیں کرتا کیونکہ وہ واضح نہیں تھی وہاں بہت تیز ہوای چل رہی تھی لیکن مجھے شبہ ہوا کہ میں نے آزان کی آواز سنی تھی खालिद रजी आला उन्हों फर्माते हैं शुबा कभी भी सच्थी जगा नहीं ले सकता अबु सुल्मान ये पुरानी आयात इस जगा लागू नहीं हो सकती इनसाफ में शक और शुबा मुल्जिम के हक की तश्रीख करता है जब हम उनके करीब गए थे तो उन सब ने हथियार गिरा दिये और खुद को हमारे हवाले कर दिया खालिद रजी आला उन्हों फर्माते हैं मुझे लगता है कि तुम सब उसके लिए मुझसे माफी मांग रहे हो क्योंके वो इस कबीले का सरदार है और उसका अपना एक मकाम है अरब में खुदा की कसम मैं मालिक और गुलाम में फर्क न करूंगा अबुकतादा कहते हैं ये हमारा मकसद धर्बिज नहीं अबुसुलिमान हम थोड़ा इतियार करना चाहते हैं ताके नाहग खून न बहे खालिद रजियाला नहीं हो फर्माते हैं इससे बड़ा जवास क्या है कि उन्होंने पहले जकात देना छोड़ दिया और फिर उस जादू गनी सजा की अतात करने लगे और उन्होंने उसके साथ बनिया अल्रबाब के खिलाफ लड़ाई की जिसमें बहुत से मुसल्मान लोग थे उसने सब का इंकार किया जो मुहम्मद स्लिल्लाहु अल्यवाले वासल्म ने हमें सिखाया उसने बेज़ा मुसल्मानों को कतल किया अबुकतादा फर्माते हैं तो फिर उसे खलीफा के पास भेज़ दो इंसाफ के लिए खालिद रजी अल्यवा नहों फर्माते हैं मैं जब भी कोई कदम उठाने लगता हूँ तो तुम कहते हो के खलीफा के पास जाओ जबकि हमारे दरमयान बहुत दिनों का फासला है उन्होंने मुझे सरबरा बनाया है मुझे बगत और जगा को देखकर फैसला करना है दूसरी सूरत में दुश्मन हमारी तरफ बढ़ने के एहल हो जाएगा और जबकि हम उलजन में ही रहेंगे अब्दूला रजी अल्यवा नहों ये सुनकर कहते हैं तुम सही कह रहे हो अबु सुलिमान तुमने मालिक को कैदी बना लिया है जबकि तुमने अपनी फौज को अलैदा अलैदा भेजा और वो और तमीम के लोग पनाह मांगने लगे इस से पहले कि तुम्हें खलीवा का खत मौसूल होता हम सब इस काम में तुम्हारे साथ आगे बढ़े अब वो तुम्हारे शिकंजे में है उसे कैदी के तौर पर इनसाफ के लिए अबू बकर रजियाला अनहो के पास भेज़ दो जैसा कि तुमने गत्फान के सरदार आयाना अबने हिसन के साथ किया था खालिद रजियाला अनहों अब्दूला रजियाला अनहों की बात सुनकर कहते हैं तुमने एक चीज़ को जाहिर किया और दूसरी को भूल गए खालीफा ने बजाखा के लोगों के मतलिक मुझे क्या हुकम दिया था जब हमने उन्हें शिकास दी थी उन्होंने कहा था उनसे कुछ कबूल न करो हता के वो तुम्हें वो न दें जिन्होंने अपने ही लोगों में से मुसल्मानों को कतल किया जब वो तुम्हें वो लोग दे दें तो उन्हें कतल कर दो उस जुम की बिना पर जो उन्होंने मुसल्मानों पर किया ये लोग भी उसी हालात में हैं मालिक इबन नवेरा को कतल करना ही चाहिए चाहे वो मुसल्मान ही क्यों न हो ये कहकर खालिद रजी आला अन्हों मालिक के पास आते हैं और उनसे कहते हैं इस तकबर को खतम करो और मेरी तरफ देखो मुझे बताओ तुम क्या थे और ये सब करने के बाद तुम क्या हो गए हो मुझे जवाब दो मालिक कहता है अगर तुम खालिद बने वलीद हो तो मैं मालिक बने नवेरा हूँ खालिद रजी आला अन्हों घुसे में फरमाते हैं कैद भी तुमें बदलना पाई मालिक जवाबन कहता है एक शेर अपनी जिल्द नहीं बदलता चाहे वो कैद ही क्यों नहो जबके नियुला हमेशा नियुला रहता है चाहे वो आजाद ही क्यों नहो मैं इसके बात क्या था वो ही शेर फित्रत जो होता है उसे हेवानों का बादशा बनाया गया है वो कोई भी चीज कम कबूल नहीं करता जब उसे उसके इलाके में आजमाया जाए वो सक्ती से लड़ता है और कतल हो जाता है खालग रजियला ताला नहों फर्माते है मेरे पास तुम्हारे खिलाफ ठोज सबूत है जब तुमने जगात देने से इंकार किया और उस जादू गर्नी की इतात की जो के नबूत का दावा करती है और फिर उसके साथ तुमने अलरबाब के घराने से मसल्मानों को कतल किया तुम उनके खून के जिम्मेदार हो इसके लावा तुमने जकात के बारे में क्या कहा था मालिक कहता है नमाज की बात करो तो अगर तुम चाहो तो वह मैं पढ़ सकता हूँ खालिद रजी अला टाला अन्हों घुसे में फर्माते है अगर मैं चाहूं या जिसका खुदा ने हुकम दिया है तुम ये खुदा के लिए नहीं करोगे मालिक कहता है अगर मैं खुदा के लिए पढ़ूँ तो फिर खुदा अकेला ही जानेगा तुम वो ही जानोगे जो मैं जाहिर करूँगा छालिद रजी अला टाला अन्हों फर्माते हैं क्या तुम नहीं जानते कि नमाज और जकात का एक ही दर्जा है मालिक कहता है ये तुम्हारे लोग दावा करते हैं खालिद रजी अल्हा नहों कहते हैं हमारे लोग तुम्हारा मतलब रसूल खुदा तो क्या वो तुम्हारे नहीं ये सुनने के बाद खालिद रजी अपने साथियों से कहते हैं कि इसने खुद ही अपनी मजब्मत कर दी इसका सर धर से अलग कर दो अबुकतादा उसे रोकते हुए कहते हैं कि खालिद ऐसा मत करो خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہو کہتے ہیں इस सब के बाद जो इसने कहा तुम अभी भी इसके लिए मुझसे बहस कर रहे हो ये कहकर خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہو चले जाते हैं और मालिक को मार दिया जाता है इस मंजर में अबू कतादा رضی اللہ تعالیٰ عنہو मदीने में अबू बकर रजीने के पास जाते हैं और इने सारा मामला बता रहे होते हैं और कहते हैं उस आदमी ने ऐऊसा कुछ ना कहा जो इसके कुफर को जाहिर करे और उसने जो अल्रबाब के शुम्मनों के сाथ किया वो तो जंक का हिसऽा था मैंने खालिद र्जी अला टॉशु को उसके कतल से मना किया लेकिन उन्होंने मैंने तज्वेश को ठुकरा दिया इस से पहले कि मैं साबित करता कि मैंने आजान की अवास सुनी है और उसे महसvor किया है दूसरोंे मेरा इंकार किया मालक को कतल करने के बाद खालुद रजी आला अन्हों ने उसकी बीवी लेला उमे तमीम से शादी कर ली ये यकीना दे एक जिल्लत है जब उसने ये किया तो मैं आपको शिकायत करने के लिए रवाना हो गया अबुबकर रजी आला अन्हों फर्माते हैं क्या उसने इस औरत की इदत खतम होने के बात शादी की अबुकतादा रजी आला अन्हों कहते हैं जी हाँ अबू बकर सदीक रजी अल्हा अन्हों दोबारा सवाल करते हैं क्या उसने उसे मजबूर किया या उसने अपनी मर्जी से शादी की इससे पहले ही उमर रजी अल्हा अन्हों फर्माते हैं उसने उसे उसके शोहर से ले लिया जबके वो एक कैदी था और वो भी यकीनाने कैदी ऑुरत थी वो इस हालत में नहीं थी कि उसे उसकी रजामन्दी पूची जाती fell apart अबु बकर अबु कि बाद भाद अबु किसकी इजाज़त से यहां आए हो क्या तुमने अपिस पोसालार को बताया عمر رضی اللہ تعالیٰ और हो बोलने लगते हैं कि अबूबकर रजी ताला अन्हों नहीं रोख कर कहते हैं अबू कतादा फौज और खालिद को छोड़ कर यहां आए गलत किया वापिस जाओ वही करो जो वु कहे और उसके साथ जहाद को मच चोड़ो अबो कतादा के चले जाने के बाद जबके दुश्मन उनके हालात पर नजर रखे हुए हूंगे अगर तुम्हारा बेटा अब्दुल्ला भी इसी शिकायत के साथ यहां आया होता तो अबुकतादा से जादा मैं उससे सक्टी से पेश आता अबो बकर रखे ईबके आदाना हो फिए हुए हुए हूगे तो खालित का क्या उसके साथ तुम क्या करोगे जा तुम उसे सिजा न होतादा है अगर आदमी ने शिक का अपने मूँ से इजहार ना किया तो उसने अपने रविये से सब जाहर कर दिया और उसका क्या जो उसने उस सहर जदा औरस सजा की इतात में किया क्या उसने उसका दावा ना किया था कि वो नबी थी और अल्रबाब के मुसलमानों को कतल करने का क्या क्या हमने गत्फान और असद को सजाएं नहीं दी जिन्होंने अपने मुसलमानों के साथ यही किया और खालिद ने उसे सजा ही तो दी है उमर रजियला अन्हों फर्माते हैं इस मामले में ये एक लड़ाई थी जैसा के अबू कतादा ने कहा फिर दोनों जमाते आमन पर मुत्फिक हो गए दूसरी तरफ वो आगे क्यों भड़ा उसे पहले आपसे पूछना चाहिए था यगीनन उसने बजाखा को छोड़ा मालिक से लड़ने के लिए अबू बकर रज़ियला अन्हों फर्माते हैं ये मेरा तरीक कार नहीं कि फोज का सिपासलार हर चीज़ के लिए मुझसे रापता करे जबके वो हमसे बेहत दूर है फोज का सिपासलार वो ही तदाबीर लेता है जो ऐसा उसे नज़र आ रहा होता है अगर वो सही है तो वो दोरा अजर हासल करता है अगर वो गलत है तो वाहिद अजर हासल करता है और इस मामले में खराबी के नताइच कम संगीन है ताखीर के नताइच से अगर वो मुझे खत लिखता और ताखीर हो जाती तो जो दुश्मन उनके नस्दीक था उनके हाथ ना आता अमर रजियला अन्हों फर्माते हैं ये मेरा तरीका कार नहीं आपके सिपासालार का कदम आप ही के खिलाब दर्श किया जाएगा क्योंकि आप उनके सरबरा हैं मुझे डर है कि कहीं आपको बताये बगएर खुद ही ना फैसला करने लगें ये आसान है चबके वो आपसे दूर हैं अबुबकर रजियला अन्हों अमर रजियला अन्हों की बात सुनकर कहते हैं अमर वही का आना रुग गया है खुदा ने तफसीर से बता दिया है कि क्या जाइस है और क्या हराम रसूल खुदा ने इस बात को यकीनी बताया है कि हम पर पूरी वजाहत जाहिर हो दुनिया के मामलाद, हकुमती मामलाद और लोगों के मफदात के लिए इंतजामात समेथ हमें हمیشہ خدا سے डरना चाहिए सब सोचना चाहिए और हमेशہ خدا سے द्वा करनी चाहिए जो चाहिए कि वो हमें रास्ता दिखाए और हमें दुरूस फैसला करने की तौफीक अता फर्माएं हमें जिसका सामना है वो बिलकुल वाज़ है जैसा कि दिन की रोशनी इसलिए खुदा ने एक मखलूकी दर्जा बंदी की है एक सूरत में कि वो नजम उजब में रहें मशावरत और खुदा के डर से ये वाज़ करता है कि एक तलाफ राय जंग में पैदा नहीं हो सकते मैंने अपना तरीके कार वाज़ कर दिया तुम्हारा मुख्तलिफ तरीके कार है ये किसी की अपनी ताकत, कमजोरी और दरुस्तगी है खुदा का शुकर है कि उसने मुझे अमर का साथ दिया कि वो मेरी मदद करे दो तरीके कार, एक दूसरे के मौतदल होते हैं अमर रज़ियला तला नहों फर्माते हैं ठीक है, ये है एक सिपासलार और गवरनर के एकदामात की सूरत में लेकिन ये खालिद रज़ियला तला नहों को बेकसूर साबित नहीं करता जो उसने मालिक का कतल किया फिर उसकी बेवा से शादी की मैं इस मामले में बहस कर सकता हूँ अबुबकर रज़ियला अनहों फरमाते हैं और तुमने लंबी बहस करनी है मैं इस बारे में यही कह सकता हूँ कि उसके पास उसकी अपनी वज़ाहत होगी अमर रज़ियला अनहों फरमाते है आप उसको बता दें चिए उसकी तलवार बहुत सخت है और वो जल्दी अमल करता है नहीं तो उसको बदल दे अबू बकर सद्दी के एक दम से फर्माते हैं बदल दू दूर ले जाओ इस नसीहत को मुझसे खुदा की कसम मैं उस तलवार को कतन नीचे नहीं करूंगा जिसे खुदा ने काफिरों के खिलाफ खड़ी किया है तुम खालिद के लिए इतने सफ्ट क्यों हो अमर क्या कोई पुरानी बात है क्या अब तुम्हें अभी तक याद है जो उसने उहद में हमारे साथ किया इसलाम पहले के कामों को मिटा देता है अमर अब वो मुसल्मान है रसूलल्लाह अल्यह वाले विस्सल्म ने उसे सैफ उल्ला कहा है और वो दिया है जिसके वो काबल है अमर अभी तौर पर उसके खिलाफ नहीं हूँ और ये तुम भी जानते हो कि वो मेरी वालदा की तरफ से मेरा रिश्टेदार है इसलिए मैं उसका दिफान नहीं कर रहा लेकिन मैं मुसल्मानों के फाइदे के लिए कह रहा हूँ अबु बक्र रजी आला नहों फर्माते हैं और मैं भी यह सब इसी के लिए कर रहा हूँ इन्शालला फर्स करो अगर वो हालात को पढ़ने में नाकाम रहा तो क्या मैं उसे तबदील करके सजा दूँ अगर मैं ऐसा करूँगा तो मैं महद उसे नहीं बलके पूरी मुसल्मान जमात को सजा दूँगा उन से वापिस लेकर खुदा की अपनी तलवार को मैं इन्हें एक मजबूट जंगी सपह सालार से महरूम कर दूँगा जिसे अरब और मुसल्मान हमेशा से जानते हैं और पिर कौन सपह सालारी करेगा हनीफा के कबीले के खिलाफ जबके उन्होंने पहले अक्रमा और शुराबील इबन हसना को शिकस्त दी तुम जानते हो वो कितने बहतरीन सिपह सालार थे अमर रजियला ताला अन्हों फरमाते हैं यही चीज मुझे डरा रही है कि लोग कहेंगे कि कोई भी खालिद की जगा नहीं ले सकता फिर उसे खुदगर्जी की अजाज़त मिल जाएगी और वो इन्हें अपनी मर्जी से चलाएगा और लोग उसके परिस्तार हो जाएंगे अगर वो हुकम देगा यह खलीफा का हुकम है तो वो उसकी अतात करेंगे अबु बकर रजियला ताला अन्हों अमर रजियला ताला अन्हों की बात सुनकर फर्माते हैं कि शुबा पर फैसला मत करो अमर इसके होने से पहले मत बताओ हता कि खुदा हमारे लिए कोई फैसला न कर दे इस मन्जर में कासेद अबु बकर रजियला ताला अन्हों का खत लेकर खालिद रजियला ताला अन्हों के पास जाता है जिसमें लिखा होता है कि यमामा की तरफ कूछ करें मैं तुमें इसका हुकम देता हूँ खुदा से डरो कि इसका कोई शरीक नहीं है खालिद खुद को नसीहत करो अपने खांदान अलमगीरा के पुर्जोर तरीके के खिलाफ मैं तुम्हारे लिए खड़ा हूँ उन लोगों के खिलाफ जिन से आज तक मैंने कोई ख्तलाफ ना किया और जब तुम हनीफा की फौज से मिलो तो उनके हालात को देहान से पढ़ना जैसे तुम उनसे पहले कभी ना मिले हो वो सब तुमारे खिलाफ है उनकी जमीन बहुत वसी है जब तुम उनके करीब पहुंच जाओ तो सारी चीजों को अपने हाथ में ले लेना खुदा तुम्हारा मददगार हो इस मनजर में खालिब रजी आला नहों अपनी फौज के पास आते हैं फौज चुका ना खड़ी होती है दूसी तरफ मुस्लिमा की फौज भी तैयार खड़ी होती है कि हमला किया जाए मुस्लिमा अपने फौज के लोगों से खिताब करते हुए कहता है कि आज घुसे का दिन है अगर तुम हार गए तो तुमारी औरतों को लुद्व के लिए ले जाया जाएगा अपनी बका और अपनी औरतों की हिफाज़त के लिए लड़ो इतने में खालिद रजी अल्वार नियाम से निकालते हैं और आगे बढ़ते हैं मैं खालिद इबने वलीद हूँ तुम्हे ललकारता हूँ तुम मेंसे जो ये समझता है कि मुझसे लड़ सकता है वो आगे बढ़े मुसलिमा ये सुनकर अपने दो बेहतनी लोगों को भेजता है फिर उनके दरमयान लड़ाई होती है और खालिद रजी अल्वार नहों उन दोनों को मौत के घाट उतार देते हैं और मुसल्मान फॉर्ज ये देखकर एक ही वक्त में या मुहम्मद का नारा लगाती है खालिद रजी अल्वार नहों दोबारा से ललकारते हुए कहते हैं कि है कोई और या तुम सब की बहादरी मर गई या तुम लोग अपना दिल हार बैटे जब सामने से कोई जवाब नहीं आता तो वो कहते हैं मेरी बात सुनो मुसलिमा मैं तुम्हे और तुम्हारे लोगों को यहां से निकलने का मशवरा देता हूँ अभी हग की तरफ दोबारा आ जाओ और दूसरों से पहले तौबा कर लो और को हो कि मैं इमान लाता हूँ कि अल्ला के सिवा कोई अ advocacy के लाइख नहीं यह के मंद सल्ला लाह लिया वालयव सल्ल्भ के रसूल है और दूव के तुम अब तक और खराबी में रहे अगर तुम यह करते हो और खुदा और उसके रसूल और खलीफा की इतात का एहद देते हो तो मैं वादा करता हूँ कि उसे कबूल कर लूँगा और तुम्हें माफ कर दूँगा और जंग भी खतम कर दूँगा अब तुम क्या कहते हो मुस्लिमा ये सुनकर अपनी फौज की तरफ बढ़ता है और ये देखकर खालिद रजी अपने गोड़े पर बैटते हैं और कहते हैं अपने लोगों का खुन मत बहाओ मुस्लिमा मुझे वो दो जो मैंने कहा है और मैं तुमें वो दूँगा जिसका मैंने तुम से बादा किया है लेकिन मुस्लिमा अपनी फौज को लड़ाई के लिए तैयार होने का इशारा देता है दूसरी तरफ खालिद रजी अला अन्हों भी अपनी तलवार न्याम से निकाल कर या मुहम्मद का नारा लगाते हुए आगे बढ़ते हैं दोने तरफ से जंग शुरू हो जाती है लड़ाई के दौरान ही एक काफिर अब्दुल्ला रजी अला अन्हों को पीछे से नेजा मारता है और वो शहीद हो जाते हैं पिर दूसरी तरफ अबू हुज़ैफा रजी अला अन्हों की शहादत होती है और थोड़ी ही देर में सलीम रजी अला अन्हों को भी तीर लग जाता है और जैद रजी अला अन्हों जो अमर रजी अला अन्हों के भाई हैं वो भी इस जंग में शहादत पा जाते हैं ये देखकर मुसल्मानों की होसले पस्त होने लगते हैं और वो इधर उधर भागने लगते हैं अमार इबन यासिर रजी आला अन्हों मुसल्मानों से मुखातिब होकर कहते हैं कि आई मुसल्मानों क्या तुम जनत से भाग रहे हो अब्दुल्ला इबन अमर रजी आला अन्हों उन सब को रोकर कहते हैं कि रुक जाओ और लड़ो क्या तुम लोग जन्नत से भाग रहे हो और ये मनजर देखकर मुस्लिमा मुस्कुरा रहा होता है खालिद रजी अला अन्हों अपने गोड़े पर बैठकर मुस्लिमा की तरफ भड़ते हैं कि उसे खतम करें खालिद रजी अला अन्हों निज़ा उठाए हुए एकदम मुस्लिमा के करीब खड़े काफिर को मार देते हैं ये देखकर के खालिद उसके करीब पहुँच किया है वो ड़र जाता है और अपने लोगों को कहता है कि बागों की तरफ जाओ ये सुनकर तमाम काफिर बागों की तरफ भागने लगते हैं ये देखकर कि काफिर भाग रहे हैं खालिद रज keyboard का नारा लगाते हैं और फिजा में अल्लश अक्बर का नारा बुलंद हो जाता है और एक दम हारी हुई बाजी Пलड जाती है اور مسلمان جنگ جیت جاتے ہیں اور تھوڑی دیکھ پہلے جو شخص مسلمانوں کو ہارتا ہوا دیکھ کر مسکرا رہا ہوتا ہے وہ ڈر کر باغوں کی طرف بھاگ رہا ہوتا ہے اس جنگ میں مسلمانوں کا جانی نقصان بھی ہوتا ہے اور اسلام کے بہت اہم لوگ بھی شہادت پا جاتے ہیں اس منظر میں خالد رضی اللہ تعالیٰ انہوں ان سب شہیدوں کی اچھی طرح سے تدفین کا حکم دیتے ہیں پھر امار رضی اللہ تعالیٰ انہوں سے کہتے ہیں کہ امار اب کیا کریں گے وہ لوگ اندر چلے گئے ہیں اور ہم انہیں پکڑ نہیں پائے یہ سن کر وہاں موجود سپاہی کہتا ہے کہ ہمیں باہر ہی رہنا چاہیے جب تک کہ وہ بھوگ سے ہلکان نہ ہو جائیں امار رضی اللہ تعالیٰ انہوں جواباً کہتے ہیں کہ ہم یہاں کتنے دن ٹھہر سکتے ہیں ہمارے جسم سرد ہو جائیں گے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ انہوں کہتے ہیں اب ہم کیا کریں جبکہ انہوں نے تمام دروازے بند کر دیئے ہیں اور دیواریں بے حد اونچی ہیں اتنے میں ایک سپاہی آتا ہے اور کہتا ہے مجھے دیوار کے اس طرف چڑھا دیں جب میں دوسری طرف جاؤں گا تو تم لوگوں کے لئے دروازہ کھول دوں گا اور جب تم لوگ اندر آوگے تو ہم باقی دروازے بھی کھول دیں گے عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ انہوں یہ سن کر کہتے ہیں کیا تم خود کو مروانا چاہتے ہو وہ شخص کہتا ہے میں ان کو قتل کرنا چاہتا ہوں انشاءاللہ جو میں قتل کر کے رہوں گا عمر رضی اللہ تعالیٰ انہوں اس کو کہتے ہیں کہ تم چاہتے ہو کہ ہم تمہیں ان لوگوں کی طرف ڈال دیں اور دروازے کے قریب پہنچنے سے پہلے ہی وہ تمہارے ٹکڑے ٹکڑے کر دیں وہ شخص جواباں کہتا ہے کہ وہ لوگ یہ سوچ بھی نہیں سکتے کہ ہم میں سے کوئی ایسا کرے گا وہ ابھی آرام کر رہے ہوں گے اور سوچ رہے ہوں گے کہ وہ اب محفوظ ہیں خدا کی قسم میں جو کہہ رہا ہوں وہ کرو خالد رضی اللہ تعالیٰ انہوں ہم ہی بھڑتے ہیں اور آگے بھڑتے ہیں اس کے ساتھ ہی اس قسم کا اختتام ہوتا ہے آخر میں آپ سب سے گزارش ہے کہ میرا چینل سبسکرائب کریں میری ویڈیوز لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ اپنے فیملی فرینڈز کے ساتھ شیئر کریں اگلی کس تک کے لئے اپنا خیال رکھیں شکریہ